हैलो, एज आए दे 3, 22 मुद्णार मते रहाऊन, आज अपन सालो आओत टेकडी ला, आपला नेक्स्ट आप आए टेकडी, सो वन नाइट अपन टेकडी मते रहाणा रहो, हाँ है रोल मुंद्णार टेंकरी जा, मुन्ना टूट एकडी हे साधारन साड़े दिन तासात आपन पोस्तो वल्ना वल्ना चे रस्ते आहे जसे में तुम्हेला सांगितला काल रातरी पाउस पड़ूंगे लेला है तुम्हें बगू शकता कि दोनी साइडला भरपूर साड़ी आहे असा वाटता अपन जसकाई जंगला मद न साल ले अखोथ खूब छान सीनिक व्यूज मन्टात न केरला मदे रोड्स ट्रावलिंग करता ना सुद्धा आजू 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 ला खूब छान नेसरगा है अप प्रचंड मोठा वाटत होता त्याना अंतर अंदवे अमाला ही चान एक गड़िसेंट साटी अंदवे अमाला एक मोठ्धा दबदबा दिसला सो मनु नामी तिकड़े थामलो सो खूब छान मोठ्धा दबदबा होता बरेस टूरिस्ट गाड़ी थाम्बोन खाली उतर लेले प्रचंड मोठा वाटत होता त्याना अंतर अंदवे अमाला ही चान एक गणपती बपा छी मूर्थी सुद्धा दिसली त्या पन उतरू नामी फोटो काड़े फर्स्ट आप अमसा होता तो पेरियार स्पाइस मादे सो हे स्पाइस गाड़न आहे अर्विदी मेडिसिन्स आ चाहरािए विल इनफ़र्मेशन दीली जाते कि थे कोंटा कोंटा आजारां वर उप्योगी आहे थे अपदल आपलावला संगेतला जाता इथे एक स्टोर सुदा है तो तुम्ही स्पाइसेस की वा तुम्हाला हावे असलेले मेडिसिन्स तुम्ही विकष्ग की हो शकता फर रुभ चान है ुभ चांने, लिग घता ना चूस्ट लिचारा भी तो, कोदी इक ये अधिकी ही बीड़ी। आक सानी गांप लान शीन जो बाणने थो फिरेमिंगे से लिवी में आयोडों कुछिए लिद्या फावस पुर्ण प्रणेया model कुप चान होता है कुणता ही Spice Garden ना नक्की विजिट करा त्यान अंतर अमी गेले लो Elephant Center ला Elephant Center ला इते हत्या है अपन चान पे की एचावर इते Elephant Ride करू शकतो Elephant Ride अमेला बरेज वरिष्णा पसुन कर रहा है अपन उन्टा वर बश्ना की वा घुड़ा वर बश्ना है नइमिस कर तो होस राइडिंग अगरे पन केरला मते तुम्ही जर वीडियो बगित लासें तही थे Elephant Ride खुब फेमस आये स्वामी Elephant Ride के लिए खुब चान एक्स्पिएंस होता हा मारिया आतिचचन आवं मारिया अलीट隌 feature वर थी 30 वर्श्पषि ये स्वाम केलेल स्वाइं स्वाणीच आपला वीडियो बने हसा स्वाणीच अप स्वाणीच म silos पन्थ siis अभावना था ड़िप स्पैनोस न kafूर प्रस्पि अपन खूब चांगला एक्सपीरेंस आये, सो हाँ एक्सपीरेंस हुमी नक्की गया राइड जाले वर आमी मारिया बरोर फोटो सुद्धा काडला त्या नंतर अजुन एक अट्राक्शन इकड़ चाहे त्या एलिफेंट बात सो एलिफेंट बात मदे बेसिकली आपन अधी हत्तीला चानपीकी अंगोल गालेची आसे आणि त्याचा नंतर हत्ती अपलेला मंजे त्याचा सोंडे समोर एक हाउद असो त्या हाउद आतला पाणी थे सोंडे नी आपले अंगावर उड़ोतो बाजुला स्टेयरकेस है अपन स्टेयरकेस वर चड़ूं हत्ती वर बसाईचा है आणि नंतर हाँ चान पेके अपले अंगावर सोंडे नी पाणी खालतो लेका अपन त्यान अंगोल गालेची नंतर तो अपलेला अंगोल गालतो पेरियार लेक वर जी बोटिंग असे ती बुक के लेली पेरियार नाशनल पार्क क्यों वाइल लाइफ सैंचूरी आहे जी 777 स्क्वेर किलोमेटर पसर लेली आहे सकाड़ी साथ ते रात्री नाववजे परन हे ओपन अस्तो इथे तुम्हे नाशनल पार्क मदे फिरू शकता एक नॉमिनल एंट्री फी आहे ती पेकरून तुम्हे पुरुण नाशनल पार्क एक्स्प्लोर करू शकता बोटिंग तुम्हे ओनलाइन सुद्धा बुक करू शकता तीन जड़ां ची बुकिंग ची कॉस्ट होती 1510 अंजे प्रत्यकी पास्चे रुपे ही डीड तासा ची बोट राइड आहे बोट राइड करता ना तुम्हाला लेक चा बाजूला भरपूर प्राणी विस्तिल या आलाव आगय हर्न सुद्धा दिसलेलेजी गपरे डही टिया चैमेरे अंजे पर राइड शकता प्राणी यह आ हैंते पेरियार मादे जवर जवर 53 टाइगर्स आहेत, आणि 900 पेक्षा अधिक एलिफेंट्स आहेत, त्या विति रिटता इथे वेगवग्रे प्रकार चे प्राणी आहेत, जंगली प्राणी पर सुधा बगाला मिलता, हरणा आहेत, सामबार आहे, त्या शिवाए सीजन वाइस वे बड़ वाचिंग करू शकता, सो हा सुधा एक यूनिक एक्सपिरियांस है, एकदम इंटीरियर और फॉरेस्ट अपन फिरतो आहे, लेक मदे खूब थंडव आता वरण होता, वे प्रकार चे पक्षी सुधा हमाला बगायला हमे आले, सो हे सुधा एक यूनिक एक्सपिरिया तुम्ही नाहंची ट्राये करगाँ ट्यान अनतर ही गएलेलो कलरी आत् पगयला किकिड कलरी सेंटर ला गएलेलो mitig कलरी आतओ हांथान्सा अ मार्शल आर्टस अएक प्रकार आये, फ़ार ट्रेक्षिनल आहे, मार्शल आतोंक्य मार्शल आर्टस यहींने दाको трав žeिन्स्पिर प्रिफेंस टेक्टिक्स दाखोता तो हे सुद्धा खूब छान आहे बगणा सरकाहे है तीकेट जे है टू हंड्रेड रूपीज आहे और है तुम्हें अंदर स्पॉट ग्योग शकता एलिफेंट राइड एलिफेंट बात कल्लरी आर्ट कत्थकली त्यान अंतर मैजिकल शो अशे बरेज गोश्टी आहे त्या सेंटर मदे सो तुम्हाला जे अक्टिविटीज हावे असल तेचे टिकेट सुमी घ्योग शकता खुप छान पर्फॉर्मेंस दिला या लोकान नी तो यह आठ अजुने ही तैनी जपून ठेव ले लिया है और टूरिस साथी रोच्चे है शोज असात तीन शोज असात संध्याकड़ी पासते सहा सहाते सात आणी साते आठ तो आठ वस्ता सहा शेवट सा शो अस्तू सो अमी हाँ शिक्स टू सेवन सा शो टिकेट घत लेला काने हान अंतर आमाला सेवन टू एट आमी कथकली या डांस फॉर्म से टिकेट्स काड़ लेलें सो हे सेंटर सक्धी बाजू बाजूल आहे पास मिंटा वर आहे प्रत्तिक गोश्ट तो तुम्हीं है बगू शकता है सो हा सुधा एक वेगळा प्रकार आहे सो तुम्हाला नक्की चावडेल त्यान अंतर आगी बरोवड सुधा हैंनी काई स्टन्स केलेले यह सुधा खूप चान होते लाइट्स अगे ओफ केलेले आणी मग हैंचा तो लाइट्स फायर बरोवड चा स्टन्स तैन्स तैन्नी दाखो ले वे सुधा खूप यूनीक होता अणई एक वेगळा एक्सपिरियंस वेगळा थ्रीलिंग एक्सपिरियंस होता सो हां सुद्धा तुम्ही नक्की ट्राए करा शोला एटेंड करेला त्यानंतर आमी तेलो कथकली हा ट्रडिशनल डांस फॉर्म बगायला त्यामाधे त्या आर्टिस्ट नी अपलेला वेगवगड़े भावाये हास्य भाव किवा राग किवा प्रेम कस वेक्त करायाईच यह एक्सप्रेशन्स मदे करून दाकोला त्यानंतर त्यानी अपलेला एक स्टोरी नरेट के लिए एक स्टोरी सांगित लिए आनि त्या प्रामाणे त्या स्टोरी वर बेस त्यानी पूरुणा आक्ट करोन दाकोला त्यान सुधा एक खुब छान डान्स फर्म होता तुमाला नक्की आवडेल यह शोर चे टिकेट्स पन पर परसन टूहंडरेड रुपीज आहे और है सग्ड़े जा आर्ट फर्म साहे त्या अगधी बाजु बाजु बाजुला है मैं जा कल्लरी आर्ट्स हून अगधी पार कल्लरी कोट्ठकली आवडेव्यॡ ऑन होता सफे तीन चारी इवेंटस है थे तुम्हें गधी ताइमिंस हाता तो त्या अघुपार से एशो बने तुम्हें टिकेट्स ग्यूशकता हून आभडे तुर्म कल्लरी आर्ड्स घेटलेला शिक्स तूश्य फेट्स टिकेट्स आप वस्ता में फ्रोग्राम संपलायन अंतर आमी रेस्टोरेंट ला गेलो सो दाट वस एंड अग दो टुडेश हेक्टिक डेग करना सका पसुन एक आम आगे एक फ्रोग्राम फिक्स्ट होते तो सगय आमी एटेंड करत करत सगयश फब्स कवर करू Fuß रात्री साड़े आपलामी रेस्टोरेंट्ला पोच सेलो क chịानंदर में होटेल ला परतालो हां हे दाइनिंग एरिया सो रातरी डिनर के ला मी थे होटिल सा वीडीयो मैं सप रेट पोस्ट करते तककेडी जुख STE होता ही थे हो ड़्या अन्थ्र लागे तला चिकन सूप त्यानां श democrats चेटी नमत्र चिकन संट्ध ओंतर चिकन संट्ध thank you so much